नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar में नई सरकार बन गई है। एनडीए की सरकार बनने के साथ ही साथ आज विधानसभा को नए स्पीकर मिलने जा रहे हैं। एक तरफ जहां कल विश्वास मत सरकार की तरफ हासिल हुई है, एक सौ उनतीस वोट जो हैं वो सरकार के पक्ष में हुए हैं और आज विधानसभा को नया स्पीकर यानी कि नया अध्यक्ष मिलने जा रहा है। आखिरकार विधानसभा को नया अध्यक्ष के रूप में कौन मिलने वाला है, हम आपको उनके बारे में बताने वाले हैं। Bihar Vidhansabha में नीतीश सरकार ने विश्वास मत हासिल कर ली। सरकार के पक्ष में जहां एक सौ उनतीस तो वहीं विपक्ष में एक भी वोट नहीं मिले। विधानसभा में अवध बिहारी चौधरी के खिलाफ भी अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया, जिसके बाद वो अब विधानसभा स्पीकर के पद से रिक्त हैं। इसके बाद अब Bihar Vidhansabha के नए अध्यक्ष के रूप में भाजपा के वरिष्ठ विधायक और पूर्व मंत्री Nandkishor Yadav का नाम सामने आया है। उनके नाम पर भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने मुहर लगा दी है। Nandkishor Yadav मंगलवार को अध्यक्ष पद के लिए नामांकन का पर्चा दाखिल करेंगे। चौदह फरवरी को अध्यक्ष पद के लिए मतदान कराया जाएगा। प्रावधान के मुताबिक नामांकन के एक दिन बाद ही चुनाव कराए जाएंगे। मंगलवार को बजट पेश होने और अध्यक्ष पद के लिए नामांकन के बाद इसकी सूचना राज भेज दी जाएगी। राजभवन से मंजूरी के बाद बुधवार को विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए चुनाव कराए जाएंगे। एक ही नामांकन होने की स्थिति में Nandkishor Yadav निर्विरोध स्पीकर चुने लिए जाएंगे। Nandkishor Yadav भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं। patna सिटी विधानसभा सीट से विधायक हैं। वे कई विभागों के मंत्री भी रह चुके हैं। Nandkishor Yadav जो विधानसभा के अब नए अध्यक्ष बनाए जाएंगे। वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में patna नगर निगम के उप महापौर थे। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में भाजपा के patna महानगर के अध्यक्ष थे। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी से नब्बे में भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश महामंत्री उपाध्यक्ष थे। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे से उन्नीस सौ पंचानवे तक युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष थे। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे patna पूर्वी क्षेत्र से भाजपा विधायक निर्वाचित थे। वहीं वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे से अंठानवे तक भाजपा के प्रदेश महामंत्री रहे। वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार तीन तक भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष रहे। वर्ष दो हज़ार patna पूर्वी से दूसरी बार विधायक निर्वाचित हुए। वर्ष दो हज़ार तीन से एनडीए के प्रदेश संयोजक, भाजपा राष्ट्रीय कार्य समिति और केंद्रीय अनुशासन समिति के सदस्य रहे। फरवरी दो हज़ार पाँच में patna पूर्वी से तीसरी बार विधायक निर्वाचित हुए। नवंबर दो हज़ार पाँच में patna पूर्वी से चौथी चौथी बार विधायक निर्वाचित किए गए। नवंबर दो हज़ार पाँच में मंत्री पथ निर्माण विभाग एवं पर्यटन बिहार सरकार रहे।
अप्रैल 2008 में मंत्री स्वास्थ्य विभाग bihar सरकार रहे। नवंबर 2010 में patna साहिब से पांचवी बार विधायक निर्वाचित किए गए। नवंबर 2010 में मंत्री पथ निर्माण विभाग bihar सरकार बने। जून 2013 में नेता प्रतिपक्ष Bihar Vidhansabha patna बने। नवंबर 2015 में patna साहिब से छठी बार विधायक निर्वाचित हुए। दिसंबर 2015 में सभापति लोक लेखा समिति Bihar Vidhansabha रहे। जुलाई 2017 में मंत्री पद निर्माण विभाग सरकार bihar सरकार रहे। patna साहिब से सातवीं बार विधायक 2020 में बने और 2022 में आंतरिक संसाधन और केंद्रीय सहायता समिति bihar रहे। तो Nandkishor Yadav आज विधानसभा के नए अध्यक्ष जो हैं वो बन सकते हैं। आपको बता दें कि बीते दिन यानी कल के दिन bihar की राजनीति के लिए बेहद अहम दिन था। कल नई सरकार का floor test था और floor test में नई सरकार ने विश्वास मत हासिल की है और अब विधानसभा को नया अध्यक्ष मिलने वाला है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।